हेलो एवरीबॉडी, मैं धर्मेंद्र कुमार आपके अपने चैनल GK DEKHO BY DK में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको सिखाने जा रहे हैं कि जब आपने बच्चे को प्रमोशन दे दिया, प्रमोट कर दिया बच्चे को, यदि आपसे पिछले वर्ष यानी 2022-23 में बच्चे की डिटेल भरते समय कोई मिस्टेक हो गई थी, कोई गलती हो गई थी और बाद में आप उसे सही नहीं कर पाए, ठीक है, वो बच्चे की जीपी में कोई आपने गलती कर दी हो या फिर ईपी में या फिर FP में, ठीक है, तो वो जो गलती आपसे हो गई थी अब आप उसको सही कर सकते हैं प्रमोशन करने के बाद 2023-24 में जाकर। तो चलिए किन किन डिटेल्स को, स्टूडेंट्स की कौन कौन सी डिटेल्स को हम चेंज कर सकते हैं और कौन सी को नहीं कर सकते हैं, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। तो वीडियो को बड़े ध्यान से देखना है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही महत्वपूर्ण बातें पीएफएमएस के विषय में, udise के विषय में, एजुकेशन पोर्टल के विषय में मैं आपको बताता रहता हूँ। तो हम चलते हैं गूगल पर। यहाँ गूगल को हमने टच कर दिया है और यहाँ सर्च कर लेंगे हम udise प्लस ऐसे, ठीक है, और फिर हम यहाँ टच कर देंगे। यहाँ टच करने के बाद फिर हम सीधे चल जाते हैं udise के पेज पर लॉगिन करने के बाद। लॉगिन करने के बाद इस पेज पर हम पहुँच जाते हैं। यहाँ दो टैब दिखाई दे रही हैं, एकेडमिक ईयर 2023-24 गो टू 2023-24, एकेडमिक ईयर 2022-23 गो टू 2022-23। तो हम आजकल सारा काम udise में कर रहे हैं 2023-24 में। यहाँ क्लिक कर देते हैं। यहाँ क्लिक करना इसको क्लोज कर देते हैं और फ़ोन कर लेते हैं डेस्कटॉप साइट पर। यहाँ देख लीजिए हमारे सामने टैब देखो यहाँ खुलकर देखो आ जाती है, ठीक है। आजकल सारा काम इन टैब पर ही कर रहे हैं हम, खासकर प्रोग्रेशन एक्टिविटी पे सारा काम इस पे ही कर रहे हैं हम, ठीक है। लेकिन प्रोग्रेशन एक्टिविटी हम करते हैं प्रमोट बच्चों को, इंपोर्ट मॉड्यूल में करते हैं इंपोर्ट बच्चों को, और ड्रॉप बॉक्स में देखते हैं हम जो हमारे बच्चे इनएक्टिव हो गए उनकी लिस्ट हमें वहाँ दिखाई देती है। लेकिन हमें क्या करना है कि बच्चे के GP, EP और FP, उसको बोलते हैं हम फैसिलिटी प्रोफाइल, FP में कैसे बदलाव कर सकते हैं यदि कोई हमसे गलती हो गई थी 2022-23 में और हम उसको सही नहीं कर पाए थे, क्योंकि कुछ महीने बाद जो है उसमें हम कुछ भी परिवर्तन नहीं कर पा रहे थे और वहाँ सब कुछ बंद हो गया था। लेकिन अब पुनः खुल गया। जब आपने बच्चे को प्रमोट कर दिया है तो आप जाएंगे स्कूल डैशबोर्ड पर।
इस फुल डैशबोर्ड पर जाने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से सब हमारी क्लासेज खुल जाएंगी, ठीक है। जितने बच्चे आपने प्रमोट किए छठी, सातवीं में, आठवीं में, अभी छठी में इम्पोर्ट नहीं कर पाए हैं क्योंकि कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं, क्योंकि जो हाँ हमारे बच्चे कक्षा पाँच में अध्ययनरत थे उन्होंने अपने UDISE से कक्षा पाँच के बच्चों को भी प्रमोट नहीं किया है, ठीक है। तो हम चलते हैं यहाँ व्यू और मैनेज पे। देखो यहाँ ये प्रत्येक कक्षा के सामने लिखा मिलेगा आपको व्यू ऑब्लिक मैनेज, यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद बच्चे की सभी डिटेल देखो यहाँ खुलकर आ जाती हैं। ये बच्चे का सेक्शन है, ये क्लास है, ये नेशनल कोड है, ये इसका नाम, ये इसका लिंक, ये डेट ऑफ बर्थ, ये इसके डाटा की एंट्री है कि एंट्री टेस्ट क्या कंप्लीटेड, फॉर्म टेस्ट क्या है कंप्लीटेड, लेट शिफ्टेड, इसमें कुछ नहीं है, ठीक है। अगर मान लें हम बच्चे को डिटेल चेंज करनी है GP में, EP में, FP में, तो हम कैसे चेंज करेंगे? आपसे कोई गलती हो गई थी दो हज़ार बाईस तेईस में, तो हम चलते हैं पहले GP पे, और GP में हमारे सामने देखो ये खुलकर देखो पूरा उसका फॉर्म देखो आ जाता है, ठीक है। बच्चे का पूरा फॉर्म देखो यहाँ खुलकर आ जाता है। अब ई GP में जो है आप कौन कौन सी चीज़ों को चेंज कर सकते हैं, कैसे पता लगाएंगे आप। सबसे पहले क्या करेंगे, हम इस पर अपडेट पे क्लिक कर देंगे, यहाँ ऐसे ये क्लिक करते हैं हम अपडेट पे, ठीक है। और देखो ये क्लोज कर देंगे यहाँ, क्लोज ऐसे। अब आप देखिए जिन पर ये राइट का निशान है, देखो ये ग्रीन, ये राइट का निशान आ गया है, आप उन डिटेल को चेंज कर सकते हैं। अगर आपने कोई माइनॉरिटी ग्रुप में कोई इनको गलत कर दिया था, आप इसको चेंज कर सकते हैं, ये यहाँ कर सकते हैं। बच्चे का पिन कोड चेंज कर सकते हैं, बच्चे का एड्रेस, देखो एड्रेस पे भी हमारे जो है राइट का निशान है, आप बच्चे का एड्रेस भी चेंज कर सकते हैं। यानी आप उन चीज़ों को चेंज कर सकते हैं जहां ये ग्रीन राइट का निशान है। जहां जहां भी ग्रीन राइट का निशान है, ये है, ये है, ये है, आप उन डिटेल्स की बच्चे की चेंज कर सकते हैं, लेकिन आप बच्चे का नाम चेंज नहीं कर सकते हैं। अगर आपसे पिछली बार कक्षा एक में, दो में, तीन में, चार में, पाँच में, छः में, अगर आपसे बच्चे का नाम गलत लिखा गया तो आप बच्चे का नाम चेंज नहीं कर सकते। इसमें कोई राइट का निशान नहीं है ग्रीन। जहां ग्रीन टिक का निशान है आप उन डिटेल्स को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ जेंडर है, जेंडर में भी ग्रीन टिक का निशान नहीं है, ठीक है। माता का नाम, पिताजी का नाम, उसकी डेट ऑफ बर्थ आप चेंज नहीं कर सकते हैं, गार्डियंस नेम, मोबाइल नंबर, ये सब आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। उसकी कास्ट, सोशल कैटेगरी क्या थी, ये भी आप चेंज कर सकते हैं। लेकिन आप बच्चे का नाम, उसकी डेट ऑफ बर्थ और उसका लिंग, ये बिल्कुल आप चेंज नहीं कर सकते हैं। अगर आपसे पिछली बार गलती हो गया था तो। देखो ये बच्चे का नाम है, इस पर कोई ग्रीन टिक नहीं है। ये बच्चे की डेट ऑफ बर्थ है, कोई ग्रीन टिक नहीं है, ठीक है। तो इन चीज़ों पर ग्रीन टिक नहीं है तो आप बच्चे का नाम, डेट ऑफ बर्थ और लिंग बिल्कुल भी चेंज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इसका आप ध्यान रखें। अगर आपसे कोई गलती हो गई थी तो जहाँ ग्रीन टिक है आप उसको चेंज कर सकते हैं। हम नेक्स्ट जाएंगे। यहाँ देखिए नेक्स्ट में जो है आप किन किन चीज़ों को चेंज कर सकते हैं। देखें यहाँ, यहाँ उसका एस आर नंबर को चेंज कर सकते हैं, रोल नंबर को चेंज कर सकते हैं, ग्रीन टिक है। डेट ऑफ एडमिशन इसको चेंज कर सकते हैं, मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन इसको आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी चीज़ों का आप चेंज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ रोल नंबर है, एडमिशन नंबर है, प्रवेश दिनांक है और उसका मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन इसमें चेंज कर सकते हैं आप, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अब आप यहाँ देख लीजिए, अब आ गया हमारा क्या, FP फैसिलिटी प्रोफाइल। आप इन पे टिक जहाँ आपसे गलत हो गया था वो आप सही कर सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी, ठीक है। तो इस प्रकार से आप GP में, EP में और FP में जहाँ भी आपको चेंज करना है वो चेंज कर सकते हैं, लेकिन कुछ जगह वो स्प्रेस है, आप उस पर टिक करोगे वो खुलेगा नहीं, तो वो स्प्रेस है, तो उसको आप चेंज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद, जय हिंद।